अगले महीने 4 जून को loksabha चुनाव के रिजल्ट घोषित हो जाएंगे। चुनावी परिणाम घोषित होने से पहले ही congress में घमासान की सुगबुगाहट तेज हो गई। यह चर्चा प्रदेश में ही नहीं बल्कि देश भर में हो रही है। कयास तब और भी तेज हो गए जब उत्तर प्रदेश के अमेठी संसदीय क्षेत्र में पूर्व मुख्यमंत्री ashokgehlot ने एक इंटरव्यू के दौरान congress नेता sachinpilot के बयान को बेवकूफी भरा बता दिया। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. दरअसल पायलट ने एक इंटरव्यू में कहा था कि जालोर में vaibhavgehlot के चुनाव प्रचार के लिए उन्हें आमंत्रित नहीं किया गया, जिसके बाद गहलोत ने इसे बयान देने से बचने की सलाह दी थी। इन सबके बीच चुनावी परिणाम congress की राजनीति पर असर डाल सकते हैं, क्योंकि जहां गहलोत बेटे की loksabha सीट पर प्रचार में मसरूफ थे, वहीं पायलट ने भी समर्पित नेताओं के लिए प्रचार में भरपूर जोर लगाया। उन्होंने दौसा, टोंक, सवाई माधोपुर समेत कई सीटों पर जमकर धुंधार प्रचार किया। फलोदी सट्टा बाजार के मुताबिक इन सीटों पर Bjp बुरी तरह फंसती नजर आ रही है। ऐसे में इस बार अगर इन सीटों पर congress की जीत हुई तो पायलट की ताकत बढ़ेगी। वहीं राजस्थान के बाद भी पायलट इस loksabha चुनाव में 14 राज्यों में 100 से अधिक सभाएं कर चुके हैं। कहा तो ये भी जा रहा है कि congressparty में malikaarjunkharge, rahulgandhi और priyankagandhi के बाद सबसे ज्यादा डिमांड sachinpilot की है। वहीं जालोर सिरोही loksabha सीट पर congress के पक्ष में परिणाम आता नजर नहीं आ रहा। इस सीट पर ashokgehlot के बेटे की हार होती है तो एक बड़ा सियासी तूफान आ सकता है। हालांकि इस बात पर सब कुछ निर्भर करेगा कि राजस्थान में congress कितनी सीटें जीतती है, पायलट समर्थित प्रत्याशी किस संसदीय क्षेत्र में क्या परिणाम रहता है। वहीं राजनीतिक एक्सपर्ट्स का दावा है कि इस बार Bjp की सीटों में कटौती हो सकती है। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।